हालो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम लेके आए हैं पकी हुए केले की ऐसी रेस्पी जो कि बच्चों के साथ-साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा और इस रेस्पी को देखने के बाद आप पकी हुए केले फेकेंगे नहीं इस recipe को जरूर try करेंगे तो केले को मैंने छील लिया है और छीलने के बाद अब हम लेंगे mixer जार और फिर उसमें केले को हम डाल देंगे और उपर से डालेंगे इसमें हम एक कटोरी दूद तो दूद को गरम करके मैंने ठंडा कर लिया था अब हम डालेंगे आदी कटोरी चीनी और साथ से याठ यहाँ पे मैं डाल देंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे तो यह देखिए मैंने पीस लिया है अब किसी बड़े से बाउल में हम इसको निकाल लेंगे तो थोड़ा थोड़ा केला टुकडों में बच गया है लेकिन जब इसको हम फेटेंगे तो बहुत ही अच्छा बैटर बनके तयार होगा तो यह बनाना से एक नहीं है आप सोच रहोंगे कि यह बनाना से एक लग रहा है लेकिन यह बनाना से एक नहीं है तो यहाँ पर मैंने एक कटूरी मैदा लिया है, मैदे को हम थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसमें मिलाएंगे एकदम से नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे एक बहुत ही स्मूथ बैटर बनाके हम तयार करेंगे और यहां पर देखें मैंने सारे मैदे डाल लिये हैं और इसको फेट लिया है तो जितना ही इसको फेटेंगे उतना ही अच्छा बैटर बनके तयार होगा तो फ्लेवर के लिए इसमें मैं डाल ले हूँ एक छोटा चमच इलाइची पाउडर और इसको डालने के बाद अच्छे से फेट लेंगे तो बहुत ही अच्छा बैटर बनके हमारा तयार हुआ है तो इसको अब हम 10 मिनट के लिए ढग देंगे ताकि सुजी अच्छे से फूल जाए और बैटर अच्छे से सेट हो जाए 10 मिनट के बाद हमने चेक किया तो फिर से इसको थोड़ा सा हम फेट लेंगे अगर बैटर ज़्यादा गाड़ा लगे तो थोड़ा सा दूदिया पानी यहाँ पे डाल सकते है अब मैंने यहाँ पे ओईल भी गरम कर लिया है ओईल हमारा अच्छे से गरम हो गया है तो आप कल्ची की हेल्प से या तो किसी कटोरी की हेल्प से बैटर को डाल सकते हैं तो यह देखे कितना अच्छा गुबारे की तरफ फूल रहा है लग रहा है एकदम गुबारा है तो इसको हलकी आज़ पे हम इसको तलेंगे और दोनों तरफ सुनहरा गोल्डन होने के बाद इसको हम निकालेंगे तो ऐसे ही करके हम सारे गुल्गुले बना लेंगे तो फ्रेंज यकीन मानिये ये बच्चे बड़े सब को पसंद आता है आप इसको रखके दो तीन दिन तक अराम से खा सकते हैं ये खराब नहीं होता है तो देखे कितने अच्छे से ये फूल रहा है बिल्कुल गुबारे की तरह तो ऐसे ही करके हम सारा बना लेंगे तो फ्रेंज अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आगे भी सेयर कर लीजिएगा तो ऐसे ही करके हम सारे गुल्गुले बना लेंगे और मैं सारा बना के फिर आपनों को दिखा रही हूँ तो ये देखे कितने अच्छे से फूले हैं तो इसी तरह से सारा हम बना लेंगे तो यहाँ पर मैंने बना लिया है और देखे सारे फूले हैं एक भी ऐसा नहीं है कि नहीं फूला है सारा फूला है और एक मैं आपनों को तोड़के भी दिखा रही हूँ तो ये तोड़के मैं दिखा रही हूँ ये देखी अंदर से कितना अच्छा चाली की तरह बना है अब बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में ताई होप आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आई हो ताई हो थाओगे लगता है झाई है